Hello everyone, welcome back to all next exam. तो कैसे आप सब, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तंदुरुस्त होंगे, मस्त होंगे। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की जो हमारी क्लास होने वाली है उसमें हम मेंसुरेशन के बारे में पढ़ेंगे। क्लास में मेंसुरेशन के बारे में पढ़ेंगे तो इसमें मैं क्यूब, आपका क्यूबाइड जो होता है, बाकी और सारे जितने भी शेप्स होंगे मैक्सिमम शेप्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ताकि आपको आगे आने वाले क्वेश्चंस में दिक्कत ना हो। डिफरेंट टाइप्स लेने की मेरी कोशिश होगी कि अलग-अलग। तो सबसे पहले हम क्यूब से चलेंगे। अब क्यूब मैं यहाँ पर एक बना देता हूँ, फिर उस हिसाब से हम आगे करेंगे, उसका देखेंगे। थोड़ा सा क्यूब अगर मैं बनाऊँ तो मुझे थोड़ा सा वक्त दें, आप स्किप भी कर सकते हैं आगे। यहाँ पर एक लाइन, ये आपकी, अच्छा इसमें ये फिर मतलब मैं इससे बना लेता हूँ, ज़्यादा उसमें क्यों जाना, आपको समझना ही है तो मैं सिंपल आपको हाथ से बनाऊँ। अब क्यूब मान लीजिए ऐसे क्यूब दिखती है, ठीक है जी, सिंपल उसमें नहीं जाएंगे हम। अब क्यूब के आपने पढ़ा होगा कि जितने भी साइड्स वगैरह होती हैं वो सारी सेम होती है। मतलब ये जो ए साइड होगी ये इसके बराबर होगी, ये ए साइड होगी, ये ए साइड होगी, होंगे इसके सिक्स फेसेस। कितने फेसेस होंगे? एक सामने बाल, जो आपका क्यूब होता है जो घुमाते हैं जिससे कलर मिलाने होते हैं वो भी आपने देखा होगा, वो सारी चीज़ें। अब क्यूब से रिलेटेड हम कुछ चीज़ें जानेंगे, जैसे इसके साइड को हम क्या कंसीडर करते हैं, ए कंसीडर कर लेते हैं। इसका अगर मान लो क्वेश्चन में हमें बोला होगा कि डायगोनल के बारे में पता करना है कि डायगोनल की लेंथ कितनी है, वो सारी चीज़ें, तो वो होती है आपकी अंडर रूट थ्री ए। अगर हमें कर्व्ड सरफेस एरिया बोला होगा क्यूब का, तो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है क्यूब का फोर ए स्क्वायर, मतलब फोर इंटू साइड का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर। और कर्व्ड सरफेस ही हमारा लेटरल सरफेस एरिया कहलाता है। कर्व सरफेस एरिया ही हमारा लेटरल सरफेस एरिया कहलाता है। उसी के साथ आपको बोला होगा कि फोर वॉल्स का एरिया, तो फोर वॉल्स का एरिया भी यही कहलाता है। फोर वॉल्स का एरिया भी आपका कर्व्ड सरफेस एरिया ही कहलाता है। तो कर्व्ड सरफेस एरिया आपका लेटरल सरफेस एरिया हो गया, फोर वॉल, तो सारे का फॉर्मूला जो होगा फोर ए स्क्वायर होगा। उसी तरह अगर टोटल सरफेस एरिया की बात करें तो टोटल सरफेस एरिया जो होता है वो सिक्स ए स्क्वायर होता है, और ए हमें पता है साइड होता है, मतलब सिक्स इंटू साइड का स्क्वायर।
ये आपका टोटल सरफेस एरिया कहलाता है। और उसी तरह एक लास्ट फॉर्मूला इसका कौन सा वॉल्यूम, वॉल्यूम होता है इसमें ए क्यूब। तो ये सारी चीज़ें हैं क्यूब के बारे में, आपको पता होनी चाहिए, तो इससे आए कोई भी क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व करते हैं, को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरह हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हम अब वो क्वेश्चन हमारे लिए क्या लेकर आया। तो हमें क्वेश्चन कहता है कि if the length of a diagonal of a cube is eight root three, हमें बोला है एक हमारे पास क्या दिया गया है, क्यूब दिया गया है और उसका डायगोनल की बात हुई है, उसका डायगोनल जो है एट रूट थ्री, यानी अगर हिंदी में मैं कहूँ कि यदि किसी घन के विकर्ण की लंबाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर है तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी सरफेस एरिया उसका क्या होगा। अब यहाँ पर हमें सरफेस एरिया वर्ड दिया गया है, हमें वर्ड दिया गया है सरफेस एरिया। अब मान लीजिए सरफेस के साथ ना टोटल लगाया है ना कर्व लगाया है, कोई चीज नहीं लगाई है, तो इसको हम टोटल सरफेस एरिया कंसीडर करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन में सिंपल सरफेस एरिया दिया है तो इसको हम क्या कंसीडर करेंगे, सरफेस एरिया। इसको हम टोटल सरफेस एरिया ही कंसीडर करेंगे। और टोटल सरफेस एरिया हमने पढ़ा था, ये होता है सिक्स ए स्क्वायर। ये हमने ये ढूँढने के लिए बोला। उससे पहले हमें ए की वैल्यू यानी साइड की वैल्यू ढूंढनी पड़ेगी, लेकिन हमने अभी डायगोनल पढ़ा कि डायगोनल की जो वैल्यू होती है, डायगोनल की जो वैल्यू होती है वो होती है अंडर रूट थ्री ए, और यहाँ पर एट अंडर रूट थ्री की वैल्यू अंडर रूट थ्री ए ये दी गई है। यहाँ से हम अंडर रूट से अंडर रूट थ्री ये काटेंगे तो एट जो हो जाएगी वो ए वैल्यू, मतलब जो साइड होगी क्यूब की जो साइड होगी वो हमारी क्या कहलाएगी, एट सेंटीमीटर। तो इससे आगे हम कर सकते हैं, इसमें डालेंगे हम सीधा सिक्स इंटू एट का square is equal to six into sixty four करेंगे तो इस, इसके बाद करेंगे तो ये three eighty four centimetre square आ जाएगा। और ऑप्शन में ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को हम इस तरीके से करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको पता लग गया होगा इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। चलिए जी अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the sum of length, breadth and height of a cuboid is 23। अब हमारे पास क्यूबाइड के बारे में बात हो रही है तो मैं एक आपको एक शीट में बता देता हूँ कि क्यूबाइड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं हम। चलिए जी इसको मैं मिटा देता हूँ और नई स्लाइड पे क्यूबाइड के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे हम कि क्यूबाइड होता क्या है। तो क्यूबाइड हमने पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा कि जिसकी एक लेंथ होती है, ऐसे बनता है ये थोड़ा सा, जैसे क्यूब, अब क्यूब में क्या होता है कि उसमें सारी जो लेंथ ब्रेड्थ हाइट होती है, यानी साइड होती है क्यूब की, वो सारी सेम होती है, लेकिन इसमें वैसा नहीं होता है। इसकी अपनी एक लेंथ होगी, इसकी अपनी एक ब्रेड्थ होगी और इसकी अपनी एक हाइट होगी। ये हमारे पास क्वेश्चन होता है। अब जैसे हमने पीछे पढ़ा तो इसका भी डायगोनल होता है एक, इसमें भी अपना एक इसका डायगोनल, तो डायगोनल की वैल्यू क्या होती है, अंडर रूट एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। और कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, कर्व सरफेस एरिया इसका कहलाता है area of four walls. Curve surface area कहलाता है इसका एरिया ऑफ फोर वॉल्स, और वो होता है two into length plus breadth into height के बराबर। और इसका अगर टोटल सरफेस एरिया के बारे में बात करेंगे क्यूबाइड की, तो टोटल सरफेस एरिया होता है two into length into breadth plus breadth into height plus height into length, ही इसका टोटल सरफेस एरिया हो गया। उसी तरह अगर वॉल्यूम के बारे में बात करेंगे तो वॉल्यूम हो जाता है length into breadth into height, और एक और वॉल्यूम का इसका फॉर्मूला होता है, वो होता है volume is equal to under root A one into A two into A three, ये सारे अंडर रूट में। अब अंडर रूट इसका क्या मतलब होता है, जो ए सामने वाला जो एरिया है उसका गुना जो साइड वाला है ऊपर वाला है उसका सभी का अंडर रूट, तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन इन सभी फॉर्मूलाज के बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आप क्यूबाइड का कुछ सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए जी क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास क्वेश्चन ये रहा कि the sum of length breadth and depth of a cuboid is, हमारे पास दी है वैल्यू 23 सेंटीमीटर। मतलब हमारे पास कोई क्यूबाइड है, उसकी लेंथ दे दी गई है, उसकी ब्रेड्थ और उसकी हाइट जो है उन सभी का सम कितना है हमारे पास 23 सेंटीमीटर है, ये बोला है। और इसके बाद बोला है and its diagonal is five under root three, five under root seven centimetre, तो सरफेस एरिया उसका क्या होगा। अब हमें डायगोनल बोला है, डायगोनल जो है उसकी वैल्यू है हमारे पास फाइव अंडर रूट सेवन, लेकिन हमें पता है क्यूबाइड की डायगोनल की वैल्यू जो होती है under root length square plus breadth square plus height का स्क्वायर, मतलब फाइव अंडर रूट सेवन की वैल्यू इतनी है हमारे पास। अब क्या करेंगे, इसका भी स्क्वायर कर देंगे, इसका भी स्क्वायर कर देंगे, इस स्क्वायर से ये कटेगा, इस स्क्वायर से ये कटेगा और इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा twenty five multiply seven is equal to length का स्क्वायर प्लस ब्रेड्थ का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर, और length into breadth into height twenty five into seven करेंगे, ये आ जाएगी वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव की वैल्यू आ जाएगी length square plus breadth square plus height का स्क्वायर।
ये करेंगे। अब हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि इसका सरफेस एरिया क्या होता है, सरफेस एरिया इसका क्या होता है, मतलब हमारे पास जो टोटल सरफेस एरिया की बात हुई है, यानी टोटल सरफेस एरिया जो होता है two into L B plus B H plus H L का क्या इसमें आंसर आएगा। इस ये जो हमारे पास पूरी टर्म है इसका आंसर। अब हम ऐसा नहीं करेंगे कि लेंथ निकाली, ब्रेड्थ निकाली, हाइट निकाली, ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे। हम लगाएँगे A plus B plus C का होल स्क्वायर का फॉर्मूला जो होता है हमारे पास length plus breadth plus height का whole square is equal to क्या होगा, length square plus breadth square plus height square plus two into L B plus B H plus H L. अब हमें इसका ये जो हमारे पास जो ये चीज़ है ये है हमारे पास टोटल सरफेस एरिया, और ये सारी चीज़ें हमारे पास है ही है, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट का होल स्क्वायर यानी 23 का होल स्क्वायर, ये हमारे पास दी है शुरू में वैल्यू, यानी 23 का स्क्वायर इज इक्वल टू और length square plus breadth square plus height square ये हमारे पास 175 है, और आगे वाली चीज़ें ऐसे रह जाएँगी, वो हम टोटल सरफेस एरिया लिख देते हैं। अब ये क्या आ जाएगा, 23 का स्क्वायर हम हमारे पास आ जाएगा 529, और इस साइड ये प्लस हो रहा है, इस साइड जाके ये माइनस हो जाएगा, माइनस वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, ये वो जो आएगा हमारे पास टोटल सरफेस एरिया। तो 529 को हम माइनस करेंगे 175 से, 9 में से 5 गए हमारे पास 4 आ जाएँगे, 12 बन गए, 12 में से 7 गए 5 और 4 में से 1 गए 3, तो 354, 354 centimetre square, option number A हमारे पास इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन भी पता लग गया होगा। देखिए किया कैसे हमने, हमारे पास लेंथ ब्रेड्थ और हाइट अगर हम प्लस करें तो उसका वो वैल्यू है 23 सेंटीमीटर, और length square plus breadth square plus height square करें वो आ गए हमारे पास 155, 175 सेंटीमीटर। बस हमने A plus B plus C का फॉर्मूला लगाया, इसमें हमें टोटल सरफेस एरिया मिल गया, वो हमने एक साइड लिखा, बाकी सभी को आपस में माइनस किया और हमने आंसर निकाल दिया। हमारे पास क्या आंसर आ गया 354। अब इसमें से कई क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया चलो नहीं लिखा, ये 2 को इस साइड जाके डिवाइड कर देंगे और ये हमारे पास 2 और इससे 177 आ जाएगा और ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करके आ जाएँगे, लेकिन वो गलत होगा क्योंकि जो आपका टोटल सरफेस एरिया है उसमें आपका 2 की वैल्यू भी कंसीडर होती है। चलिए इसी तरह अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि फोर सॉलिड क्यूब्स जो हैं, four solid cubes each of volume 1728 centimetre square, centimetre cube sorry volume है तो centimetre cube are kept in two rows having two cubes in each row. अब इसका मतलब ये है कि हमारे पास एक क्यूब है ऐसे, हमारे पास एक क्यूब है, ड्राइंग पर मत जाइएगा, और उसके साथ एक और क्यूब लगी हुई है ऐसे, हाँ जी ये क्यूब लगी है, और ये है दो रोज बना रही, मतलब इसके पीछे एक और क्यूब है ऐसे, और यहाँ पर एक और क्यूब है ऐसे, इसके साथ ये ऐसे जुड़ जाएगी, इसके साथ ये ऐसे जुड़ जाएगी, मतलब दो क्यूब, चार क्यूब्स ऐसे ऐसे आपके रखी हुई हैं, और ईच क्यूब, हर एक क्यूब का जो वॉल्यूम है, मतलब इसका, इसका, मतलब सारे सेम होंगे, वो आ जाएगा volume of each cube, volume of each cube हमारे पास दिया है 1728 centimetre cube. Are kept in two rows having, ये हमने पढ़ लिया, they form a rectangular solid. अब इस पूरी को उन्होंने एक ही फिगर कहलाई, इस पूरी को उन्होंने एक फिगर कहलाई, यहाँ से ये ऐसे, ये सारी एक ही फिगर है ऐसा कहा है क्वेश्चन में। अब ये किस शेप में बन गई, ये बन गई आपकी क्यूबाइड की शेप में, किस शेप में बन गई ये, क्यूबाइड की शेप में बन गई। अब इसकी एक लेंथ होगी, इसकी एक ब्रेड्थ होगी और इसकी एक हाइट हो गई। टोटल सरफेस एरिया ऑफ, ये बोला है हम इसमें टोटल सरफेस एरिया। तो सबसे पहले तो volume of each cube, a cube का इतना, मतलब वॉल्यूम हमारे पास ए क्यूब की वैल्यू है हमारे पास 1728, जब हम करेंगे twelve into twelve into twelve, ये होता है हमारे पास 1728, तो ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 12, ए की वैल्यू हमारे पास 12 आ गई, मतलब इसकी वैल्यू 12 है, इसकी वैल्यू 12, इसकी वैल्यू 12 हमारे पास, इसकी एक मिनट, हाँ जी, इसकी वैल्यू 12 और यहाँ से हाइट की वैल्यू भी 12, तो टोटल जो इसमें जो लेंथ हो गई वो आ गई आपकी 24, इसकी ब्रेड्थ क्यूबाइड की आ गई 24 और हाइट आ गई यहाँ पर 12। क्या आ गई हमारे पास, लेंथ आ गई हमारे पास 24, ब्रेड्थ आ गई हमारे पास 24 और हाइट आ गई हमारे पास 12। हमें बोला है the total surface area of resulting solid, total surface area हमसे पूछा है, तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है क्यूबाइड का, वो होता है two into L B plus B H plus H L. बस हमें पुट करना है और आंसर निकालना है। Two into twenty four multiply by twenty four plus, यहाँ प्लस आएगा, breadth into height, twenty four multiply twelve plus twelve multiply twenty four ऐसे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 24 का स्क्वायर हो जाएगा 576 प्लस 24 इंटू ट्वेल्व हो जाएगा 288 प्लस 12 इंटू ट्वेंटी फोर हो जाएगा 288। जब इनको सभी को प्लस करेंगे तो two into one one five two आ जाएगा और सॉल्व करने के बाद ये क्या हो जाएगा 2304 इसमें आंसर। तो 2304 ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट आंसर। तो आपको ऐसे तरीके के क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि आपको एक के ऊपर एक कोई चीज रखी हुई है, अब ये इसी के कंसीडर नहीं होगा कोई, मतलब सिलेंडर का जो हम आगे पढ़ेंगे कि अलग-अलग शेप्स में कैसे करेंगे, तो उस तरीके के भी आपको क्वेश्चंस आ सकते हैं।
चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास ऐसे है कुछ इस तरीके से, और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। अगले क्वेश्चंस को जो हमारे पास पीपीटी बनी है उनको अगले वीडियो में करेंगे, नहीं तो कुछ लंबी हो जाएगी। मकसद ये रहता है कि अलग-अलग टाइप्स के हम क्वेश्चंस को डिस्कस करें तो थोड़ा सा टाइम लगता है कि अलग-अलग टाइप्स कहाँ पर मिलेंगे। तो <coughs> माफ़ करें, लाइक कर दें वीडियो को, वीडियो को, क्योंकि हमारी भी थोड़ी सी मेहनत होती है और आप समझते ही हैं। तो हमारे पास बात, बातें ना करते हुए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि from a rectangular sheet of dimension thirty, thirty two centimetre and eighteen centimetre, यानी कि बत्तीस सेंटीमीटर अठारह सेंटीमीटर बीमा वाले आयताकार शीट के चारों कोनों से तीन सेंटीमीटर भुजा वाला वर्ग काटा जाता है तो बॉक्स बनाया जाता है। तो आप ये घर में ट्राई करना कि एक हमारे पास एक शीट ले लेना, रेक्टेंगुलर शीट हमने ले ली, एक बड़ी सी रेक्टेंगुलर शीट ले ली और उसके डायमेंशंस दिए हुए हैं कि ये बत्तीस है, यहाँ से इसकी लेंथ यहाँ पर हमारे पास बत्तीस है और यहाँ पर ये अठारह है, ये हमें बोली है। और बोला है कि इसमें एक स्क्वायर के पीसेस हर साइड से, हर कोने के यहाँ से लेके यहाँ तक, ये तीन सेंटीमीटर, ये तीन है, ये तीन है, ये काटे गए, यहाँ से यहाँ ये तीन है, ये तीन है, ये काटे गए, यहाँ से यहाँ ये तीन, ये तीन, ये काटे गए और यहाँ से ये भी तीन तीन सेंटीमीटर के हर साइड से हमारे पास जो है वो टुकड़े काट दिए गए और इनको थोड़ा सा फोल्ड कर दिया जाए। एक्सपेरिमेंटल है ये, आप घर में ट्राई कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंट करना कि एक शीट को लेकर एक बॉक्स सा बनाना कि जिसके बीच में कुछ डाल सकें वो। अब उसका वॉल्यूम पूछा है, उसका हमारे पास यहाँ पर वॉल्यूम, तो क्या देखते हैं, अगर बत्तीस है हमारे पास ये, अगर हमारे पास ये बत्तीस है लेकिन ये तीन यहाँ से काट दिया, ये तीन यहाँ से काट दिया, तो लेंथ की वैल्यू क्या आ गई, तो लेंथ हमारे पास हो जाएगी length is equal to thirty two minus three minus three, ये हो जाएगी थर्टी टू माइनस सिक्स और ये आ जाएगी हमारे पास ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर हमारे पास लेंथ आ गई। उसी तरह ब्रेड्थ भी करेंगे, ब्रेड्थ भी करेंगे, टोटल हमारे पास कितनी थी एटीन, एटीन में से थ्री घटाई ऊपर से थ्री घटाई नीचे से, यानी एटीन माइनस सिक्स करेंगे तो ट्वेल्व सेंटीमीटर हमारे पास ब्रेड्थ। अब आप इसको एक्सपेरिमेंट थ्री डी शेप में देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको, ठीक है। ये लेंथ हो जाएगी, यहाँ से ये ब्रेड्थ हो जाएगी ये आपकी, और हाइट। अब हाइट जो आएगी वो आएगी ये तीन सेंटीमीटर जो काटी है, तो हाइट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, हाइट की वैल्यू आ जाएगी थ्री सेंटीमीटर। अब ये किसकी शेप में बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा आपका क्यूबाइडल शेप में, ये बन जाएगा हमारा एक क्यूबाइडल शेप में इस तरीके से बन जाएगा। और हमसे लास्ट में पूछे बॉक्स का आयतन यानी बॉक्स का वॉल्यूम, तो आपको पता है वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या होता है, हमने डिस्कस किया कि वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड होता है length into breadth into height. तो हमारे पास ये सारी चीज़ें हैं, 26 मल्टीप्लाई 12 मल्टीप्लाई 3 करेंगे हम तो हमारे पास आ जाएगा 26 मल्टीप्लाई 36, आगे इसको करेंगे तो ये आ जाएगा 936 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो 936 ऑप्शन नंबर ए इसमें करेक्ट आंसर हो जाए। तो आपको इस तरीके के मेंसुरेशन के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं जो कि हमने नाइन्थ और टेंथ क्लास में ये अच्छे तरीके से पढ़े हैं, वॉल्यूम वगैरह, स्फीयर, हेमिस्फीयर, ये सारी चीज़ें। तो अगर आपको वो सारे फार्मूलाज, कुछ नहीं ज़्यादा बारह तेरह फार्मूला हैं, आपके पास बुक्स ज़रूर पड़ी होंगी, तो उनको याद करने की कोशिश करें तो तभी ये क्वेश्चन आपके इजीली हो पाएंगे। बाकी शॉर्ट ट्रिक से हमने एडवांस उसमें कंसेप्ट वाली वीडियो में भी पढ़े हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आपसे अगली प्रैक्टिस वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। This is Gaurav Sharma signing off. जय हिंद, वंदे मातरम।